वेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैटेट क्लास आज हम देखें समाजी विशय पेड़ागोजी की यह हमारी तीसरी वीडियो होगी तो आए स्टार्ट करते हैं देखते हैं परशनों को यहां पर जो हमने पहला परशन गया है वो है कि निम्न में से कौन सा विविधिता को बढ़ा देता है आपको पता है कि भारत हमारा विवित्ता का देश है और इस विवित्ता में भी एकता यहां की सबसे बड़ी महांता है तो कह रहा है कि यहां पर जो विवित्ता है उसको कौन सा पॉइंक यहां पर बढ़ावा देता है आपके ऑप्शन है अपने गाउं जाना रेल दिवाली मनाता है तो क्रि cricket है दिच्शिथ है तो क्या होता है जो कहीं नहीं आपको क्स mentalित करना और फॉर थे अपने तींब जाना यह ज़रूर नहीं है कि अपने ऑफचन जाने से विवित्ता दिखाई दिए गलत पॉइंट है दूसरा है कि रेलगाड़ी से यात्रा करना है रेलगाड़ी में यात्रा करने कि भी लिए कोई विवित्ता की जरूरत नहीं हुआ हिंदू-मुस्लिम स्रीक हिताई एक ही ब्रेंच पर बैठ कर जाते हैं तो कोई वैसी पर ठीक है कि विवित्ता को जो बढ़ावा देता है वो है अपने त्योहारों को मनाना अगला प्रशन देखिए अगला प्रशन यहां पर है कि मान्चित को समझने की सर्व्यापी भाषा को समझा जा सकता है क्या पूछा जा रहा है कि मान्चित्रों को समझने के जो सर्व् तो आप इंडिया में चाहे कहीं भी चले जाएगे वह आपको वैसा ही मिलेगा तो इसी तरह से मांचित के लिए तो आपको यहां पर देखना है पहला है कि वर्ण माला अच्छरो द्वारा रूड़ चिनों द्वारा और चौता है रेखा चित्रों के द्वारा देखे जो रूड़ चिन नक्षे पसांगेति की रूप में दिखाय जाता है वह रूड़ चिन जो सर्व जगे एक समाहर रहते हैं यानि कि सर्व व्यापी है यह रूड चीन जो एक मैप के लिए भाषा का काम करते हैं तो आप्शन तीन आपका यहां पे सही है अगला प्रशन देखिए अगला प्रशन दिया है कि निमलिखित में कौन सी सिच्षक सहायक सामगरी माहद्वीपो के अनुपातिक छेत्व आकार को दर्सानी के लिए सबसे सुप्यूक्त होती है अप्शन देखिए आपका ग्लोब है विष्व का राजनयतिक मानचित्र क्या पूछा है कि महाद्वीपो की इस्थित्यों को पूछा है तो राजनयतिक म पोस्टर को और यहां सब्सक्राइब ओप्षिन को अपेशां प्रणुक्रम待 को सभी हो कि प्रमीण होता है और ये महादीपों की इस्तिती परिस्तिती उसका अच्छे सब कुछ दरसाता है एक्दम सही तरीके से इसलिए option एक आपका यहाँ पर सही है अगला प्रशन देखिए अगला प्रशन है कि अनवेशन आत्मक प्रशनों का लाब है अगर बच्चों से आप अनवेशन करवाते हैं तो उसका क्या लाब होगा देखिए option चात्रों में तार्किक सोच पैदा करने में चात्रों में समस्या पैदा करने में चात्रों के व्यक्ति को शांत करने में या उपरोग सभी तो यहां पर देखी दिया है कि पहला चात्रों में तार्किक सोच को पैदा करने के ये point है हो सकता है और जो दूसरा है चात्रों में समस्या पैदा हम बच्चों में समस्या पैदा नहीं करते हैं अन्वेशन के धुरू चात्रों के अभिव्यक्ति को भी शांत नहीं किया जाता है इसकारण से यहां पर एक पॉन्ट सही और दो पॉन्ट गलत हो रहे तो चौथा ऑप्शन भी आ अन्वेशन कावर को पूरा करते हैं इसलिए मesan यहां प्रीसह देखी अगला प्रेशन है यहां पर कि सामाजिक अध्यिक पर नहीं के मुल्यांकन के लिए वस्तुनिश्ट प्रश्न प्रेश्न पद्वत्वत की आशक्ता का मुख्य कारण कौन सा है कारण क्या है कि वास्तु निश्ठ जो प्रेश्न पद्वत्वती है कि एक कि संपूर भूत कर अध्यन नहीं करना पड़ता क्यों आप poker होगा सबrement भी बढ़ाते हैं स्टूरेंट्स को क्लास 1 में 2 में 3 में 4 किसी भी क्लास में हो तो आप तो उसका पूरा स्लाबस खतम करते हैं बीच में थोड़ी ना छोड़ देते हैं वस्तुनिस्ट प्रश्णों के कारण अगला देखिए छात्रों को मौलिक अभिवयक्ति का आउसर प्र लेकिन वहां पर आपको में प्रश्ण सेलेक्ट करना है माली जी एक अंक में लिखना हो तो कैसी कंडिशन होगी आपको फिक्स आंसर देना होगा तो यहां पर मौली का भिवर्ति है उसका आउसर नहीं मिलता यहां पर आपका दूसर तीसरा पॉइंट भी गलत है चात्रों कि लेखन सेली एंब भाषा शेली की पूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाती यह पॉइंट भी गलत है क्योंकि लेखन चाली भाषा चली एक शब्दों के माध्यम से नहीं विख्थ होगी जब तक वो पूरा निबंध की रूप में प्रश्णों का आंसर न दे तो यहां दे क्यांसा सामगरी नहीं नहीं है कह사를 कि मोखिक रूप से अगर आप उतिहास की जानकारी मिल्रही है वह नहीं कौन सी सामगरी इसमें नहीं है तो नहीं पॉइंट को छोड़ कर ये देखिए कौन सा है कौन सा मौखिक श्रोत का माध्यम है यानि कि जो इतिहास आपको किताबों से जानकारी नौ मिलकर डाइरेक्ट इसी व्यक्ति के मुक्ष से जुनने को मिले ठीक है देखें आप शर्ट सैन विद्रो हैं में एक बृटिस चैनिक का मौखिक वर्णत अगर सैन विद्रो के सेमी वह सेनिक रहा हो उसके द्वाराओ हिस्ट्री देखें तो आपको मौखिक इतिहास की आंतरगत त्शिक है और यहाँ पर आपसे पूछा है नहीं तरू यह आपका प्लशन के हिसाब स से गलत होगा अब दूसरा पॉइंट है कि उस व्यक्ति की स्मृतियां जो विभाजन के समय भारत में पाकिस्तान गया था यह उस व्यक्ति के बारे में कहा है जो वर्तमान ने यह सिच्छा देखी थी तो यह भी मौखे की तिहास हो गया यह भी हो गया आपका सही फिर यह एक बृतांत जिन्होंने भारत छोड़ आंदोलन में हिस्सा लिया था यह भारत छोड़ आंदोलन की इस्थिती का इतिहास का एक मौखिक उदारण देगा वह व्यक्ति जो उस घटना में शामिल रहा हो यह भी सही है तो देखें जो मौखिक इतिहास है आपका पहला दूसरा चौथा यह मौखिक इतिहास हुए लेकिन प्रश्ण कहा रहा है कि नहीं है तो नहीं आपका आप्शन तीन देखें यह कहा रहा है जो वर्तमान अध्यापक के बारे में बता रहा है तो यह नहीं चब्र किसे दिखा रहा है वो इसे ही दिखा रहा है तो प्रश्ण के प्रश्न फिर से देखें, नेड में से क्या समाजिक विज्यान सिछड की समस्या है, देखें छात्रों में उची दिश्ट्यूकोड का अभाव ये एक समस्या है, इसलिए ये पॉइंच सही हुआ, हम नहीं को छोड़ देते हैं, तो ये पॉइंच सही हुआ, दूसरा है समस्चा की रूप में नहीं है तो यहां पर आप इसे आगेती कर दीजिए अब देखिए व्यक्तिगत अनुभाव की कमी यह भी एक समस्चा पूछा गया कि समस्या नहीं है तो जो नहीं अपका सब्द है तीसरे पॉइंट को इंगित कर रहा है कि ये समस्या की रूप में नहीं है संसाधनों की परियाप्टता आपका यहां पर सही है अगला प्रेशन देखिए अगला प्रेशन है कि अन्वेशन के दौरान एक अभलक्या को बढ़ाने की रूप में या छोत्रों का है तो बच्चों को दिया गया हुता है तो ऐसे कड़न में पत्द्दर्शन की जरूरत हो कि बच्चे हर चीजन नहीं जानती तो एक अध्यापक का कार में पर पत्दर्शक का होना चाहिएं उन्हें बताना चाहिए तो option एक आपका यहां पर सही है दूसरा है कि केवल एक सहयोगी की रूप में यह नहीं होगा पर टेक छात्रों की समस्याओं को बड़ा अनुवेशन कार में आप उनके समस्याओं को दूर करें नौकी बढ़ाएंगे तूसरा गलत हो गया चौता है कि छात्रो का एक अलग विशे की रूप में अध्यन करान के सर्ण प्रथम सिफारिश किसने की थियान की समाजी विशे को एक सब्जक्ट की रूप में पढ़ाया जाए यह किसने का था तो यह आपका कहा था मुदालियर आयोगने प्रश्ण के साब से option एक आपका सही है अगला प्रश आपके options देखे दिया है कि छात्रों को गीता की उपर एक लंबा भाषण देंगे या फिर दुसरा है कि छात्रों को कहानी के माध्यम से गीता का पाट पढ़ाएंगे छात्रों को गीता पर एदिबन लिखने के लिए कहेंगे चौतरों को गीता की जनकारी अनुसंधान करन पढ़ाएंगे option 2 आपका यहां पर सही होगा बाकी तीन पॉइंट गलत हो रहे हैं ना तो आप भाचर देंगे नो तो गीता पर निबंध लिखने के लिए क्योंकि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो बच्चे तो जानती नहीं कि इस पर गीता निबंध लिखेंगे इसल तक के लिए नमस्कार